आज के इस वीडियो में हम class 10th के जितने भी बच्चे हैं उन सभी बच्चों के लिए वीडियो रहने वाली है और इस वीडियो में हम डाउट करेंगे। जैसा कि मैंने कल आपके लिए कम्युनिटी पोस्ट की थी, उसमें मैंने आप सभी को बताया था कि जिन भी बच्चों के जो डाउट हैं वो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं और उन बच्चों के मैं नाम भी लूँगा इस वीडियो में और उन सबके डाउट भी यहाँ पर सॉल्व होंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन योद्धा रील्स के हैं। उन्होंने ये कमेंट किया था कि उनको ये वाला क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा, तो फिर मैं आपको बताया था इसको कैसे सॉल्व करना है। If pth term, qth term and rth terms of the N A P are A B C respectively, then show that, आपको ये शो करना है। यहाँ पर आपको जो पीएथ टर्म दिया है यानी कि ए पी, ये आप सभी का ए, और यहाँ पर जो आपका क्यूएथ टर्म है यानी कि ए क्यू, ये है आप सभी का बी, और यहाँ पर जो आपका आर एथ टर्म है ये आप सभी का सी। अब यहाँ पर इसको मैं सॉल्व कर लेता हूँ, ये हो जाएगा आप सभी का जो आपका यहाँ पर फॉर्मूला होता है वो होता है यहाँ पर आप सभी का A plus N minus one multiply में डी, ये आपका ए एन का फॉर्मूला होता है। यहाँ पर मैं इस स्मॉल ए को कैपिटल ए से डिनोट करूंगा क्योंकि यहाँ पर हमारे एक स्मॉल ए पहले से ही है, इसलिए मैंने यहाँ पर कैपिटल ए लिया है। इसकी first term plus P minus one multiply by D is equal to में ए। यहाँ पर जो आपका क्यू एथ टर्म हो जाएगा ये हो जाएगा आप सही का A plus Q minus one multiply by D is equal to में बी, और जो यहाँ पर आपका आर एथ टर्म हो जाएगा ये हो जाएगा आप सभी का A plus R minus one multiply में डी इज इक्वल टू में सी। अब यहाँ पर से आप सभी को ए की वैल्यू मिल गई, बी की वैल्यू मिल गई और यहाँ पर आपको सी की वैल्यू मिल गई। अब यहाँ पर से हम क्या करते हैं, एल एच एस इसका यहाँ पर मैं वापस से लिख देता हूँ, यहाँ पर इसका L H S left hand side वाला होता है इक्वल टू के लेफ्ट हैंड साइड वाला एल एच एस, और इक्वल टू के इधर वाला यानी कि यहाँ पर जो आपका जीरो है ये है आप सभी का आर एच एस। यहाँ पर मैं एल एच एस लिख लेता हूँ, ये है आप सभी का A minus B R plus B minus C P plus C minus A Q. अगर इस वाले टर्म को हम जीरो के इक्वल ला दें तो फिर हमारा ये प्रूफ हो जाएगा। यहाँ पर जो हमारी ए की वैल्यू है वो है हमारी ये पूरी, इसको मैं यहाँ पर लिख देता हूँ।
A plus P minus one और डी, ये वाली हो गई हमारी ए वाली टर्म, और यहाँ पर हमारी माइनस बी वाली टर्म है हमारी ये पूरी, A plus Q minus one multiply by D, ये हो गई हमारी बी वाली term, bracket close R, plus में अब ये B minus C multiply by P, इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। ये हो जाएगा हमारा बी वाली टर्म है हमारी A plus Q minus one multiply by D, और यहाँ पर जो हमारी सी वाली टर्म है माइनस में सी वाली टर्म ये पूरी A plus R minus one multiply में डी, और यहाँ पर bracket close multiply by P, और फिर यहाँ पर हमारा प्लस, यहाँ पर बचा हमारा सी माइनस ए, यानी कि सी की वैल्यू हमारी ये A plus R minus one multiply में डी माइनस में ए की वैल्यू हमारी ये पूरी A plus P minus one multiply में डी, और ये हो गया हमारा क्यू इज इक्वल टू में जीरो। यहाँ तक आप सभी को समझ में आ गया होगा। यहाँ पर बस मैंने वैल्यू पुट किए हैं, जो हमारी ए बी और सी की वैल्यू थी बस हमने वही पुट किया है। अब यहाँ पर से सॉल्व करने की बारी आती है। अब यहाँ पर से हम इसको सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। ये आप सभी का ए प्लस में P minus one multiply by D, और ये हो जाएगा आप सभी का माइनस का ए माइनस का Q minus one multiply by D, और इसके बाहर है हमारा आर, प्लस में ये हो जाएगा हमारा ए प्लस में Q minus one multiply by D और माइनस में ए माइनस में R minus one multiply by D और bracket close multiply by P. अब आगे क्या करेंगे, आगे ये जो हमारा लास्ट वाला बचा है इसको सॉल्व कर लेते हैं। अब प्लस में A plus R minus one multiply by D minus में ए माइनस में P minus one multiply by D multiply by Q is equal to में जीरो। यहाँ तक सारे बच्चों को समझ में आ गया होगा। यहाँ पर बस हमने ब्रैकेट ओपन किया है। अब यहाँ पर से कटने पिटने स्टार्ट हो जाएंगे। ये इससे कट गया, ये इससे कट गया, ये इससे कट गया। अब जो जो बच गया हम यहाँ पर वापस लिख लेते हैं। ये हो जाएगा हमारा P minus one multiply by D minus में Q minus one multiply by D multiply by R plus यहाँ पे बचा हमारा Q minus one multiply by D minus में R minus one multiply by D और ब्रैकेट के बाहर है हमारा पी।
प्लस में थर्ड ब्रैकेट में R minus one multiply by D minus में P minus one multiply by D और ब्रैकेट के बाहर क्यू इज इक्वल टू में ज़ीरो। अब यहाँ पे भी हमारा डी है, यहाँ पे भी हमारा डी है, इस इन दोनों में से हम डी कॉमन ले लेते हैं। ये बच जाएगा हमारा पी माइनस वन और यहाँ पर से ब्रैकेट ओपन हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा माइनस का क्यू और प्लस का वन और ये हो जाएगा हमारा आर डी। प्लस में सेम यहीं पे भी होगा और यहाँ पर भी हम डी कॉमन लेंगे, ये हो जाएगा हमारा क्यू माइनस वन और ब्रैकेट ओपन होगा, ये हो जाएगा हमारा माइनस का आर प्लस का वन और पी डी प्लस का निशान, यहाँ पर है हमारा R minus one multiply by D, यहाँ पे भी डी है और यहाँ पे भी डी है, इसमें से भी हम डी कॉमन लेंगे, ये हो जाएगा हमारा क्यू डी और ये आ जाएगा हमारा माइनस का पी और प्लस का वन। अब यहाँ पे भी आपका माइनस का वन प्लस का वन, माइनस का वन प्लस का वन, माइनस का वन प्लस का वन। अब यहाँ पे बच गया आपका पी माइनस क्यू ब्रैकेट में आर डी प्लस में ये आ जाएगा आपका पी डी ब्रैकेट में क्यू माइनस का आर प्लस में क्यू डी ब्रैकेट में आर माइनस का पी इज इक्वल टू में जीरो और यहाँ पे भी हमारा इज इक्वल टू में जीरो। अब हम इन तीनों ब्रैकेट में से डी कॉमन ले लेंगे, ये बच जाएगा हमारा यहाँ पर P minus Q multiply by R plus में P multiply Q minus R plus में Q bracket R minus P is equal to में जीरो। अब यहाँ पर से डी ब्रैकेट ये हो जाएगा हमारा पी आर माइनस में क्यू आर प्लस में पी क्यू माइनस में पी आर प्लस में क्यू आर माइनस में P Q is equal to में जीरो, ब्रैकेट क्लोज। अब यहाँ तक आप सभी को समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर से क्या होगा कि सारी की सारी चीज़ें कटने लग जाएंगी, प्लस का पी आर और माइनस का पी आर ये कट गया, माइनस का क्यू आर प्लस का क्यू आर प्लस का पी क्यू माइनस का पी क्यू, यहाँ ये हो गया हमारा जीरो मल्टीप्लाई बाय डी। अब इन दोनों को स-, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, ये आ जाएगा हमारा जीरो, और जीरो हमें आर एच एस में दे रखा था, ये हो गया हमारा proof. L H S is equal to में आर एच एस, ये हो गया हमारा proof, hence proof. Next question की तरफ बढ़ते हैं।
मैं इस वाले क्वेश्चन को दोबारा से रिपीट कर देता हूँ, थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन था, पर आप जब इसको एक दो बार अपने आप सॉल्व करेंगे ये आप आसानी से कर सकते हैं। यहाँ पर आपको करना क्या था, जो आपको यहाँ पर पी एथ टर्म दी थी वो आपको ए के इक्वल दी थी, यानी कि A P is equal to में ए। यहाँ पर से जब आप इसको सॉल्व करेंगे ये आ जाएगा आपका A plus P minus one multiply D is equal to में ए। और यहाँ पर जब आप क्यू एथ टर्म यहाँ पर आपको बी के इक्वल गिवन है, यहाँ पर जब आप सॉल्व करेंगे ये आ जाएगा, और यहाँ पर आपको आर एथ टर्म गिवन है सी के इक्वल, तो फिर ये हो जाएगा आपका A plus R minus one multiply में डी इज इक्वल टू में सी। यहाँ तक आप सभी को समझ में आ गया होगा। अब इसके आगे क्या करना है, आप सभी को यहाँ पर प्रूफ करना था, ये वाली टर्म जीरो के इक्वल प्रूफ करनी थी, तो फिर यहाँ पर मैंने एल एच एस ले लिया। यहाँ पर हमारा जो हमारी यहाँ पर ए माइनस बी की वैल्यू थी वो मैंने यहाँ पे पुट कर दिया। जो हमने यहाँ पर ए की वैल्यू हमारी ये पूरी थी, ए की वैल्यू, और ये हमारी बी की वैल्यू ये पूरी, तो फिर मैंने यहाँ पर आपको यहाँ पर पुट करके बता दिया, तीनों टर्म में सेम टू सेम ऐसी होगा, और यहाँ पर इज इक्वल टू में जीरो। अगर हमारा आंसर जीरो के इक्वल आ गया तो फिर हमारा आंसर ठीक है। तो फिर हम इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे आगे करते करते ब्रैकेट ओपन करेंगे तो फिर ध्यान से देखिएगा जो आपका साइन है वो नेगेटिव से पॉजिटिव हो जाएगा और पॉजिटिव से नेगेटिव। अगर आपने ये ध्यान देख लिया तो फिर ये पूरा पूरा क्वेश्चन बहुत आसान हो जाएगा। फिर यहाँ पर से जब आप इन सबको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर ये सब एक दूसरे से कट पिट जाएंगे। फिर यहाँ पर ये बच जाएगा आपका डी मल्टीप्लाई में जीरो, या ये वाली टर्म आ जाएगी आपकी पूरी की पूरी जीरो, और डी मल्टीप्लाई जीरो होगा आपका जीरो, जो आर एच एस के इक्वल है। तो फिर ये हमारा प्रूफ हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिछला वाला जो क्वेश्चन था बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, पर उसमें कैलकुलेशन ज़्यादा थी। वो डाउट था आप सभी का योद्धा रील्स का, और सेकंड डाउट है आप सभी का ऋतिक ठाकुर का, और इन्होंने ये पूछा था कि रिकास्ट वाले जो क्वेश्चन होते हैं सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम में, यानी कि किसी चीज़ को मेल्ट कर दिया और उससे कोई दूसरी चीज़ बना दी, वैसे क्वेश्चन कराने के लिए। तो फिर मैं आपसे के लिए एक क्वेश्चन लेके आया हूँ। How many balls each of radius 1 centimeter can be made from a solid sphere of lead of radius 8 centimeter. यहाँ पर आपको करना क्या होता है, दोनों के वॉल्यूम को कंपैरिजन करना होता है, यानी कि दोनों के वॉल्यूम को इक्वल रख देना है। यहाँ पर हमें बताना है कि कितने नंबर ऑफ बॉल्स बनेंगी, यानी कि हम लेट कर लेते हैं एन नंबर ऑफ बॉल्स बनेगी, और इसका जो वॉल्यूम है मैंने आपको बताया जो आपका वॉल्यूम है वो दोनों के दोनों इक्वल रहेंगे, यानी कि four by three pi R cube.
is equal to four by three pi r cube. ये आपका फॉर्मूला होता है स्पेयर के वॉल्यूम का। तो फिर यहाँ पर आपको करना क्या है कि यहाँ पर जो आपकी रेडियस की वैल्यू होगी वो दोनों की अलग अलग होगी। यहाँ पर हम पुट कर लेते हैं four n multiply four by three multiply twenty two by seven multiply r cube है, यानी कि इसकी रेडियस हमारी स्मॉल स्पेयर की रेडियस वन सेंटीमीटर यानी कि वन का cube is equal to four by three multiply twenty two by seven multiply r cube यानी कि एट का क्यूब। अब यहाँ पर हम फोर बाय थ्री से four by three cancel out कर देंगे, ट्वेंटी टू बाय सेवन से ट्वेंटी टू बाय सेवन, यहाँ पे बच गया हमारा n multiply by one is equal to eight का क्यूब होता है आपका फाइव हंड्रेड एंड ट्वेल्व, और ये हो गया आप सही का एन की वैल्यू हो गई फाइव वन टू, यानी कि आप सही का जो स्पेयर है बड़ा वाला एट सेंटीमीटर वाला, इससे आप सही के पाँच सौ बारह स्पेरिकल बॉल बन जाएँगी जिनकी रेडियस कितनी होगी वन सेंटीमीटर। तो ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ऐसी आप और भी क्वेश्चन कर सकते हैं, जैसे कि अगर आपको किसी की भी हाइट निकालनी हो, दोनों के वॉल्यूम को आप कंपैरिजन कर देंगे तो फिर आपका आंसर आ जाएगा। चाहे किसी भी कंडीशन में आपका यही वाला फॉर्मूला अप्लाई होगा जब भी आप मेल्ट करेंगे किसी भी चीज़ को और उससे कोई दूसरी चीज़ बनाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है। ये क्वेश्चन अश्विता क्वीन का है। इसमें उन्होंने पूछा था कि दो क्यूब्स हैं जिनका वॉल्यूम 64 सेंटीमीटर क्यूब है, उनको जोड़ा जाता है end to end, find the surface area of the resulting cuboid. जब भी आप दो क्यूब को ज्वाइन करेंगे तो फिर यहाँ पर आपका जो फॉर्म होता है, यानी कि ये जो बनेगा फाइनली ये बनेगा आपका क्यूबॉइड। यहाँ पर आपकी ये जो फिगर होगी ये कुछ इस टाइप की होगी, ये बन गया आपका क्यूबॉइड। और यहाँ पर ये जो सेपरेट वाला एक है ये आपका क्यूब है, और इसकी जो आपको वॉल्यूम दे रखा है एक का, एक का जो आपको वॉल्यूम गिवन है ये गिवन है आप सही को वॉल्यूम ऑफ क्यूब, ये आपको गिवन है 64 सेंटीमीटर क्यूब, यानी कि वॉल्यूम ऑफ क्यूब का आपका फॉर्मूला होता है a cube is equal to में 64। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, a cube is equal to में ये आपका फोर का क्यूब होता है, क्यूब से क्यूब कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पर आपकी ए की वैल्यू आ जाएगी फोर सेंटीमीटर। अब दोनों का वॉल्यूम सेम था तो फिर एक की साइड आ गई जब फोर सेंटीमीटर, तो फिर दोनों, दोनों की साइड कितनी होगी फोर फोर सेंटीमीटर। तो फिर आपकी ये जो लेंथ हो जाएगी इस पूरी, इस पूरे क्यूबॉइड की, वो हो जाएगी आपसे एक ही इसकी लेंथ और इसकी लेंथ, यानी कि फोर प्लस फोर, ये हो गया आपका एट सेंटीमीटर। अब आपको यहाँ पर ब्रेथ बताना है, ब्रेथ और हाइट आपकी सेम रहेगी, जो इसकी साइड रहेगी वही रहेगी फोर सेंटीमीटर, इसमें कोई चेंज नहीं आता, बस चेंज आता है तो इसकी लेंथ में आता है। अब यहाँ पर आपको फाइंड क्या करना था, फाइंड करना था आपको सरफेस एरिया फाइंड करना था। सरफेस एरिया क्या होता है क्यूबॉइड का, ये होता है सही का two bracket L B plus में बी एच प्लस में एच एल ब्रैकेट क्लोज। अब यहाँ पर two multiply L multiply B यानी कि eight multiply four plus B multiply H यानी कि four multiply four plus H multiply L यानी कि four multiply eight bracket close. इसको सॉल्व कर लेते हैं, ये आ जाएगा हमारा थर्टी टू प्लस में सिक्सटीन प्लस में thirty two, two bracket thirty two thirty two sixty four plus sixteen, two multiply इन दोनों को जब आप प्लस करेंगे ये आ जाएगा आप सभी का एट्टी, और इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे ये आ जाएगा हमारा वन सिक्सटी सेंटीमीटर स्क्वायर। इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। उम्मीद करता हूँ जितने भी क्वेश्चन मैंने आप सभी को कराए हैं और जिस जिस बच्चे का ये डाउट था उन सभी के ये डाउट क्लियर हो गए होंगे। बाकी मिलते हैं आपसे इस नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।